राश्टपती ट्रम ने हैदरबाद हाउस में पीम नरेंडर मोदी के साथ मुलाकात की इस दौरान उनके साथ अमेरिका की प्रतम महिला मिलानिया ट्रम भी मौजूद रही इस दोरान हिद्रबाद हाउस में प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी ने दिफख्ष संबंदों पर चलचा के लिए अमेरिके रास्टपती डोनाल ट्रम के साथ बाचीत की है प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी और अमेरिके रास्टपती डोनाल ट्रम ने मंगलवार को मंदों के पूरे छेत्र को कवर करते हुए व्यापक वारता की जिसमें रक्षा, सुरक्षा और वैपार और निवेश के प्रमुक छेत्र शावल है अमेर की राश्टपती डुनाल ट्रम के वारत दौरे का आज दूसरा दिन है मंगलबार सुबर डुनाल ट्रम का रास्टपती भवन में आपचारिक स्वागत किया गया रास्टपती भवन में डुनाल ट्रम को vai of honor भी दिया गया उन्हें 21 थोपो की सलामी भी दी गयी मित कई बड़े नेता और मंत्री राश्टपती भवन में मौजूग रहे अमेरिकी राश्टपती डुनाल्ड ट्रम्प और पर्स लेडी मिलानिया ट्रम्प री राजगार्ट पहुंचकर महात्मा गांधी को श्रधाज ली दिया इस दोरान के ग्रमंजरी हरदीप सिंग पूरी उनके साथ भी रहे डुनाल्ड ट्रम्प ने राजगार्ट की विजटर बुक पर सर्बेश लिखा और महात्मा गांधी को श्रधाज ली दिया ट्रम्प और उनकी पत्नी मिलानिया ने राजगार्ट परिसर में पौधार उपन भी किया राजपती डुराल्ड ट्रम्प की पत्नी मिलानिया ने दिल्ली के हापनेस स्कूल और ननक पूरा में स्थिप सर्वोद्य विज़ाले का दौरा किया है बच्चियों ने मिलानिय को तलक लगाया और आरती उतार कर उनका स्वागत किया है इस कारिक्रम में मिलानिय अकेले पॉची थी मिलानिय ने सरकारी स्कूल के बच्चों के साथ वक्त बिताया और देखा कि किजवाल सरकार का हैपनेस बच्चों को कैसे टेंशन फ्री रखता है और पढ़ाई को वेहद रोचक अंदाज में उनके साब ने प्रस्तुत करता है अमेरिका की राजपती डुनाल्ड चरंप के भारत दौरी को लेकर कॉंग्रस मासिचिव अरिश रावत ने प्रोचकोल का उलंधन कर रहे हैं जो उने सोभा नहीं देता साथी रावत दे कहा कि जिस तरह से भारते क्रिशी भूमी को अमेरिकी निर्यात के लिए खोला जा रहा है उससे भारते किसान तबाह हो जाएगा जो पहले ही मौसम की मार से हुई बर्बाज बसल के नुपसान से उभर नहीं पाया है नागरिक्ता कानून सलसोधन को लेकर शुरू हुआ बवाल उतरपुर्वी दिल्ली में अब खतरनाक मंजर अक्तियार करता नज़र आ रहा है उतरपुर्वी दिल्ली में सोमवार को जम कर हिंसा हुई मंगलवार को भी मौचपूर और ब्रह्मापूर इलाके में पत्थरबाजी शुरू हो गई दिल्ली इंसा में अब तक पांच लोगों की मौत हो चुकी है जसमें हेट कॉंस्टिबल रतनलाल भी शामिल है साथी सौ से जादा खायल बताय जा रहे है सुबसुबब पांच मोटर साइकल को आग के हवाले कर दिया गया मौके पर बड़ी तादाद में पुलस पर तैनाथ है उतरफुर्वी दिल्ली के जाबरबाद और मौचपूर इलाकी में पिछले तीन दिन में हुई इंसा को लेकर कि इंदी ग्रेमंत्रिय मिश्रान एक कानुन विवस्था के स्थिपी पर चर्चा के लिए उच्तरिय बैचक बुलाई इसमें दिल्ली के मौके मंत्री अर्विन केजवाल, उप्राजपाल, अनील बैजल और पुलिस के आला अधिकारी भी मौजूद हुए केजवाल ने बताया कि ग्रेमंत्री ने हालात समाने करने के लिए सभी जरूरी कदम उठाने का अश्वासन दिया है सभी दलों को राशनीती से उपर उचकर काम करने की जरूरत है दिली में चल रहे उपद्रफ को लेकर विदायकों और अधिकारीों के साथ आपाद बैठा के बाद मुक्यमंत्री के चवाल ने मीटिया को संभोधित करते वे जनता से शांती बनाये रखने की अपील की है उन्होंने कहा कि जो हिंसा हो रही है वो ठीक नहीं है कल कोई भी इसका शिकार हो सकता है उन्होंने ये भी कहा कि अस्पताल और डमकल कर्मिया तयार रहे डमकल विभाग पुलिस के साथ तालमिल बिठा कर काम करें उन्होंने कहा कि शिकायत ये भी है कि नितले स्थर पर पुलिस को कोई आक्शन लेने का हक नहीं है उसके लिए उन्हें उपर से ओर्डर लेना पढ़ रहा है उन्हें आक्षिन के लिए इजाज़त मिलनी चाहिए दिली में इंसा की बाद सुरक्षा की मदे नजर पांच मेट्रो स्टेशन बंद कर दिये गए इसके साथी नौर्ट इस्ट दिली के सभी स्कूल आजबंध है धारा 144 लागू कर दी गई है पूरे लाके में पुलिस फोर्स की भारी तैराती भी की गई है दिली से सटे दूस्टे राज्चों को हाई अलट पर भी कर दिया गया है गौतम गंबीर ने कपल मिश्रा पर कारवाई करने की मांगी है गौतम गंबीर ने काया है कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो इंसान कौन है चाहे वो कपल मिश्रा ही हो क्यों ना किसी भी पार्टी से सम्बंदित क्यों ना हो अगर उसने कोई भड़काओ भाशन दिये हैं तो उसके खिलाब शक्त कारवाई की जानी चाहिए और इंडिया मजली से इतिहादुल मुस्लिबन प्रमुक असुदिन ओविसी ने संसोदिन नागरिक्ता कानूट को लेकर दल्ली में हुई इंसा की निंदा किये और केंसे स्थिती ने अंजिट करने के लिए कदम उचाने की अपील की है विसी ने कहा कि दूश्टों वेश के लाश्टपती दल्ली आते है और हिंसा को हिंसा हो जाती है ये देश के लिए शर्म की बात है दिल्ली में हुई इंसा को लेकर चेप्तिसीम किश्व पुषाद मोर्या ने बयान दिया है उन्होंने कहा कि इसके पीछे साज़िश की बूँ आ रही है यह इंसा जब हुई जब अमेरिका के रास्पती देश में है जांज के बाद इसका खुलासा हो जाएगा इसके पीछे कौन है? यह सुलियोजित सडियंत्र लगता है C.A.E. को लेकर दिल्ली और इलिगण में विगड़े हालाच के चलते बुलन शहर में भी हाईलर्ट जारी कर दिया गया चपे-चपे पर भारे पुलस बलत आना थे D.A.M.S.P. खुद सड़कों पर उतर कर लोगों शेशांती बनाया रखने की अपीर कर रहे है वहीं मेरच में वीस्तुरक्षा के चाक चौबंध जारी कर दिये गया है संबल में मिज्यमील के बर्दन में मानसहार बनाने का मामला सामने आया है कि स्कूल की प्रधान अचार्य ने स्कूल में मिज्यमील के लिए इस्तमाल किये जाने वाले बर्दन को घर लेकर गई और फिर उसमें मानसहार बनाया कुछ दिनों बाद वहीं बर्दन स्कूल में वापस लाकर इसमें मिज्यमील बनाया जाता है पुत्रप्रदेश के चर्चे तुन्णाव रेब केस में दोशे करार दिये गए बीचवे विदाया को विदानसभा सजिस्ता खत्म मानी चाहेगी पुत्रप्रदेश के मुखी पंदरी हो गया दितना अतनी आज लोग भवन में कैबनेट की बैटक की बैटक में 11 प्रस्ताव पर मोहर लगी है बान्दा की बेबरू में नएबर स्टैंड के लिए तनसील की जमिन निश्पल कर दी गई शाथी बुंदेल खंट में पानी के सप्लाई के लिए 15,000 करोन की योशना को मंजूरी दे दी गई है उत्राखरंड बीज़पी प्रदेश अद्रक्ष मंशिदर भगत ने आज यानी मंगलवार को प्रदेश कार्श समेटी की घोशना कर दी है समेटी में कुल 34 सदस्य शामल है कार्श समेटी में खजान दास, अनिल गोयल, कलाश शर्वा समेट 8 लोगों को प्रदेश अपार्धक्ष बनाया गया है वहीं अजय कुमार को प्रदेश महमंत्री संगतन बनाया गया है राजेंद्र भंडारी कुलदीब कुमार प्रदेश महमंत्री बने है पुर्व विदेश मंत्री और वरिस्ट कॉंग्रिस नीता सल्मान कुर्षीद ने दिलिचनावस से मिले जीरो की श्रान में कसीदे गड़े हैं कुर्षीद ने कहा है कि जीरो पलश्चभा स्वामी विकानंद जी नहीं दिया है स्वामी विकानंदर के बताए रास्ते पर चलने में किसी को कोई आपतीर नहीं होनी चाहिए अलबानी में 24 परवरी को होने वाली पध्यात्रा को सफल बनाने के उद्रे से कॉंग्रस के बसेदार ठेक्ष पृतम सिंग बाचर पुर पहुंचे पृतम सिंग ने कहा कि भाचपा सरकार के बदहाल तीन साल के खिलाफ होने वाली लाल्टेन व्राली को सफल बनाने के उद्रे से कारेकरताओं की बैठक ली गई है 26 परवरी को होने वाली लाल्टेन व्राली को सफल बनाने के लिए उन्होंने कॉंग्रेस कारे करता और लोगों को बड़ी सरक्या में हल्टवानी पहुशने की अप्ति उधी की है चारधाम मैनेश्मेंट चैक्ट में सौरी पावर सरकार के पास होने को बीज़पी सांसर सुप्रमन्यम स्वामी ने हाई कोट में चुनाती दी है हाई कोट में आज इस पर सुनवाई होनी है, हाई कोट ने पूरे मामली पर सुनवाई करके इन सरकार राध सरकार और सीओ चारधाम देवस्थानम बोट को नोटिस जारी किया है कोट ने कहा है कि तीन हफतों के भीतर सभी पक्षकार अपना जवाब दाखिल करें सुनवाई के दौरान आज याजका करता सुवर्वन्यम स्वामी ने कोड के साबने कहा कि कल रात भी बोट के सीओ को न्यूप किया गया है कॉंगर्स में गुडबाजी किसी से चिपे नहीं है कॉंगर्स में अब गुडबाजी बड़े स्तर पर भी देखनी को मिल रहा है उत्राखंड में पार्जी के कारिक्रबू में पुर्वमक्धमंत्री और कॉंग्रस लास्टे मासिचिम भरेश रावत को ही दर किनार कर दिया गया बतादे कि 26 परवरी को कॉंग्रस पार्टी उत्राखंड सरकार के खिलाफ लाल्टिन यात्रा निकाल रही है जिसका नत्रत कॉंग्रस पार्टी के प्रदेश अद्रक्ष पीतम सिंग कर रहे है अर इश्रावत इस लाटिन यात्रा का कहीं भी प्रचार करते वे नहीं दिखाई दे रहे है किदारना त्यात्रा मार्ग पर 4.79 करोड रागत से दो पार्किंग प्रस्तावों को सरकार ने मंजूरी दे दी है सचिवालों में मुख्य सचिव उत्पल कुमार सिंग की अद्रक्षता में उचाधिकार प्राप्त समीती की बाठक में विशेस अयोजा नागत सहायता पुर्ण निर्मान के तहत उक्त्प्रस्तावों को स्रक्रिती दी गई किदारना त्यात्रमार्ग पर सितापूर में यूपी आरेनन पार्किंग के समीब खाली पड़ी भूमी पर दो दसमलों दो नौक करोर लागत से नई पार्किंग का निमान किया जाएगा इसी तहत सोन प्रयाग में वहानों की पार्किंग शब्ता में व्रिधी को यूपी आरेनन पार्किंग स्थल के नजदिक उपलब भूमी में नई पार्किंग बनाई जाएगी वितसचेव अमित नेगी ने उक्त प्रस्ताव का प्रस्तुती करन दिया है बेरदुन में अपराधियों पर नज़र रखने और खूपया जानकारी जुटाने के लिए दियाईजी ने सोजी के समानतर एक अलर क्रिमिनल इंटिलिजिन्स यूनिट का अगठन किया है 11 सकस्यों की टीम का प्रभारी इंस्पेक्टर नदीम अक्तर को बनाया गया है CIO अपराधियों के समद में खूपया जानकारी गभी वीदियों का अनुमान लगाएगी और अपराधों के रोख्थाम के लिए नगरानी रखी जाएगी वही डियाईची अरुन बुहन जोशी ने बताया कि इस यूनिट को सबसे पहला टाल ड्रक्स का दिया जाएगा कनौज पुलिस का अपराधियों के साथ धाबे पर नाश्ता पानी करने का एक भी जो वारल हो रहा है कनौज के कचहरी गेट के पास पुलिस दो अपराधियों की पेशी पर ले जा रहे हैं तब है पुलिस की गाड़ी एक धाबे के सामने रुपती है पुलिस का अधिकारी और दो अपराधी धाबे में बैट कर बड़े अमा अराम से राश्ता पानी करते हुए दिखाई दे रहे हैं वहीं जब अपराधियों ने कैमरा देखा तो वो मूँच शिपाते हुए नजर आए खादरिभाग द्वारा एक नखी बनाने के प्याक्ट्री पर चापा मारा गया थैक्टरी के अंदर मसालों में बड़े पैमाने पर मिलावत का खेल चल गःए मसाले पीषने की ताक्षिवें हल्दी, लालमिर्च, धनिया, काला नमक, कच्चु का आठा में बड़े पिमाने पर मिलावच की जा रही है मसालों की बाजारों में सप्लाई होनी थी अब इनको सील कर दिया गया है और 15 नमूने लेकर जाच के लिए भी भेज दिया गया है सरकार ने नई आपकारी नीती तयार की है नई नीती में कहा गया था कि शराब की लाव में रही दुकानों को उनके वर्तमान लाइसेंस धारग को सीदे 15 पीज़ी बड़ी अधिकार के साथ सौब दिया जाएगा लेकिन गिलाव उन्हें बैपारियों को मिलेगा जिन्होंने अपनी बकाया 20 परवरी तक पूरी कर ली है दरसल नीती कैबिनिट ने पहले 20 परवरी की रखी थी तारीक हाला कि आपकारी आयत्तर शुशील कुमार ने सुमवार को भूल सुधार कर बकाया की तिती बढ़ा कर 27 परवरी कर दी है संबल की मो की चिकित्सा कर ले में तानात कनिस्ट लिपिक वनेश शर्मा के काले चिट्टे साब में आया है आपने पूरा मामला रखा वहीं इस बावु के फर्शिवाड़े की शिकायत दोकायुक प्लक पहुच गई है कई सालों से पराड़ चल रही एक ठग महिला को फिलिविद पुलिस ने गिरफतार कर लिया है 25,000 की इनामी ठग महिला को S.O.G. टीम और सुनगड़ी पुलिस की सैवत टीम ने गिरफतार कर जेल भीज दिया आरोपी महिला 2016 से फराड़ चल रही थी जिस पर 25,000 का इनाम खोशिक था आरोपी महिला अपने साथियों के साथ मिलकर लोगों की रतम दोगुनी करने का चासा देकर चिटपन कमपनी बना कर लोगों से लाखों रुपे वसूल कर जाल साजी कर दी थी अर्दोई की विलग्राम पुलिस ने कई बड़ी चोरियों को खलासा करते हुए तीन शातिर चोरों को गरफतार कर लिया है उनके पास से लाखों के सोने चान्दी के जेवरात और मोबाइल भी बरामत हुए है पुलिस के अनुसार चारों के कुछ साथी फरार है जिनकी सरगर्मी से तलाश की जा रही है यूपी के हमीरपूर चिले में एक सब्ता पुर्व हुई कालका मंदिर में देवी के च्छत्र चोरी का पुलिस ने खुलासा कर दिया है पुलिस ने सिसचवी को आधार मान कर एक आरोपी को गिरफतार किया है जिसके पास से पुलिस ने माता का च्छत्र भी बरामत कर लिया उदरप्रदेश के कुछिनगर से एक चौकाने वाला मामला सामने आया है यूपी बोर्ड परिक्षा की कौपिया गाउ में लिखी जा रही थी जिसको मजिस्ट्रेट ने रंगे हाथों पकड़ लिया कुछिनगर के पटर हेवा थाना छेत्र के पुरवांचल के सार्न इंटर कॉलेज में चल रही परिक्षा की निगरानी के लिए सेक्टर मजिस्ट्रेट जिला गन्दा अधिकारी पहुँचे तो उन्हें इस केंद्र पर नकल और यहां की कौपियां गाउ में लिखी जाने की जानकारी मिली जिसके बाद उन्होंने च्छापमार कर गाउ में लिखी जा रही कौपी को पकड़ लिया है जलिधपुर की ब्लॉग बिर्धा में स्थित इंटर की परिक्षा दे रही चात्र ने उसी कौलेश में पढ़ाने वाले सिक्षक पर नकल करवाने का आरोफ लगाया है वही इस मामनी पर एजेम अनिल कुमार विष्ट में कहा कि जिलाव उत्याले नरिक्षक द्वारा इस मामनी की जाच करवाई जारी है और क्या तथ्थ है वो सामने आने पर ही कारवाई की जाएगी आपुड में एक यूवक की पिचाई का वीजियो सोशल मीजा पर वारल हो रहा है वीजियो में कुछ यूवक आलू के खेत में एक यूवक को लाटी टंडो से बेरहमी से पीट रहे है ये लोग यूवक को तब तक मारते रहें जब तक की यूवक बेभोश नहीं हो गया वीजो के वारल होने के बाद पुलिस ने मामनी की जाश शुरू करते हुए नौ लोगों के खिलाब केस दर्श कर लिया है शोशल मीजिया पर बड़ी तेजे से वारल हो रहे हैं वीजो ने जदाद नगर के प्रशास्तिनिक महकमे में हड़कब मचा दिया है वारल हो रहे है इस वीजो में शोरदगर नगर पंचाया तद्रक्ष के प्रतेनी थी और हिंदू युवा वाहिनी के देवी पाठन मंडल के अध्यक्स वाश कुपता और उनके पुद्व उपजलादिकारी शोरतगड के कारले में उपजलादिकारी के सामले की तांडों करते हुए नज़र आ रहे हैं कानपूर के घाचंपूर कोटवाली सेत्र में विधाय के करीबी सत्यम नाम के कारेकर्टा का RK Resort जहांगिराबाद में शादिसमारों के दोरान रिवॉल्वर लहराते में वीज़ वारल हो गया वीजो में दिखा चा सकता है कि कैसे युवक रिवॉल्वर लहरा रहा है उन्डू में ग्राम प्रदान की दवंगई का वीजो साम में आया है ये पूरा मामला विखापुर के दिगविजएपुर का बताया जा रहा है महराज गंज में ट्रेन के इंतिजार में स्टेशन पर खड़ी एक 17 वर्ष यूपटी को चाय में रशीला प्रशाद पिला कर अवैल्द वेंटरो द्वारा गैंग रिप करने का संसनी खेश मामला सामने आया है कोटी भार ठाना छेत्र के सस्वा रेल्वे स्टेशन के घटना ये बताई जा रही है पॉसको एक्ट का मुकदमा पुलिस ने दर्श करके अपराधियों को जेल पे धेज दिया है यूपी के रामपूर में नबालिक लड़की के साथ रेप का मामला सामने आया है और उपियों ने चाय में निशिला प्रशाद देकर दुशकन के घटना को अंचाम दिया साथी नबालिक लड़की के खोश आने पर उससे जबरन निकात दरने की कोशिश भी की है इस मामली में एक महिला समेट चार लोगों के खिलाफ एफाईयार दर्श किया गया है परिजनों की तहरीर के मताबिक बेटी घर में अकेली थी इसी बीच उसका पडोसी ताहिर उसकी पत्नी संग उसके घर आया और बच्चों को मेहली लगाने के बहाने से बहला फुसला कर अपनी साथ ले गया और नशीला प्रदात खिलाकर उसके साथ दुशकर्म किया मामली में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है चंपावत की नेपाल सीमा से लगे मैदानी छेत्रों में चकनपुल पुलिस ने उधम सिंग नगर के नानक मत्ता इलाके के दो लोगों को 4.301 ग्राम स्मैक के साथ गिरफ्तार किया है पुलिस ने स्मैक तसकरी के नेच्वक के पूरे काले चच्चो को खोल दिया मामले की कबेटा को देख दिले पुलिस गिरों के नेच्वक को खंगालने में जुट गई तरसर ढकनपुल कोथवाली पुलिस को मुख्बी की सूचना पर स्मैक तसकरी से जोड़े बाइक सवार दो संदिक त्यूवकों को गिरफ्तार किया गया जिसके पास से 4.301 ग्राम स्मैक बरावत किया गया है वकासगर में कलियों की बेटे ने मांक की गोली मार कर हत्या कर दी अत्या करने के बाद बेटे ने खुद को भी गोली बाड़ी गटना के बग धर का नौकर बाहर गया हुआ था और वहीं मृतक बेटे ने आपने दोस्त को कमरे में क्याद कर दिया मृतक यूवक घर के पास निजी हॉस्पिटल चलाने का काम करता था वही मृतक महिला सुबर चंडिगर जा रही थी जिसको लेकर बेटे और मा में विवाध हो गया गटना के बाद पुलिस मामली की जाच शुरू कर दी है बरेली फतेगंस पश्मीत आना चेटर के आईवे पर अग्यात वान की चपेट में आकर चीते की मौत हो गई बरेली बन-विवाध की टीम ने चीते का शब को अपने कबज में ले लिया है काफी दिनों से छेत्र में चीता होने की खबर सामने आ रही थी पताया जा रहा है कि उत्राकंड से भटकत कर चीता बरेली आ गया था और लोगों में चीते की दश्यक भी थी मिरट के खरकोदा में मंगलवार सुबव एक पती ने अपनी पत्नी और आज मा के बेटी के नर्मम हत्या कर दी सोचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जानकारी ली पुलिस ने महिला और बच्चे के शब को पोस्ट मातन के लिए भीज दिया है वही हत्या को अंजाम दे कर भाग रहे और उपी पती को पुलिस ने गिरफटार कर लिया है पुलिस मामने की चार्च कर रही है मेरच के थाना कुटवाली लाकी में दबंगों की दबंगई देखी गई दरसल दबंद युवकों ने चार्च की पिटाई कर देई दबंगों की पिटाई से युवक गंभी रूप से घाल हो गया पुलिस ने चार्च को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया है विजबी कारकरता उन्हें दबंगों की गिरफटारी की मांग की है अमेचकर नगर में 21 वर्षे युवक की धारदार हतियार से हत्या करने का मामला सामने आया है हत्या से जहां इलाके में संसनी फ्याल गई तो वहीं परिवार में कोहरा मचा हुआ है मौकी पर पहुंची पुलिस ने ग्रामिनों की मदद से शब को शनाक्स कर हत्यारों की तलाश में जुड़ गई है अपर पुलिस अदिक्षक में भारी पुलिस पोर्स के साथ घटना स्थल्का बारीकी से निरक्षन किया और जल्दी हत्यारों की गिरफतारी की बात गई है रिजिकेश कनप्राग रिलाइ निर्मान के कारे के चलते और वेदर रोड निर्मान कारे में प्रभाव पढ़ने लगा है 82 और नर्पंटा के पास NH 58 का अलाइमेंट खिसक गया अलाइमेंट में आई तकलिकी खामी को दूर करने के लिए लोग निर्मान विभाग इन दोनों जब्हों पर फूलों का निर्मान कर रहा है सितापुर की मचरेटा थाना इलाके के पटी गाओं में खेत में बने 40 फुट गयारे बोर्विल में एक यूबक गिर गया यहाद सापम का वॉल खोलने के दौरान हुआ है चेद्रकुट के राश्टी रमायन मेला के चौते दिन पदमिश्री गायक अनुप जलोटा पहुंचे अनुप जलोटा ने राम भजन काकर लोगों को मत्रुट कर दिया ताज मौत सब में बॉल वुट स्नाइट का अज़न भगा के शाम बॉल वुट सिंगर नितिमोहन के नाम रही नितिमोहन के गानों पर देराथ तक फिरक्ते नजर आये लोग भारतनी एससी महिला T20 विश्व कप ग्रूपी मैच में बांगलादेश को 18 रनों से हरा कर लगतार दूसरी दीज़ दर्श कर ली है भोजपुरी इंडस्ट्री के सुपरस्टार और बिग बी के सीजन 13 के पाथिस्पिंट्स रह चुके खिसारी लाल या दव के भोजपुरी सौंग में रिलीस होते ही तहल का मचाना शुरू कर दिया है